Hello everyone, welcome back to my channel trishaan &mom vlog। तो कैसे हैं आप लोग? अब आज तीन फरवरी है और ये सुबह का टाइम था। मैं रूम वूम ठीक करके उसके बाद देखिए सोफ़ा पे सारा अभी सामान फैला हुआ है, क्योंकि कल रात को ही हम लोग आए थे, तो बस उसके बाद मैं ज़्यादा काम वाम नहीं कर पाई थी। और फिर नहा धो के तैयार हो गई हूँ। उसके बाद नाश्ता की तैयारियों में लग गई हूँ। तो अभी नाश्ता में बनेगा तो बहुत कुछ, पर सबसे पहले ना आलू का भुजिया बना रही हूँ और एक साइड पे चाय चढ़ा रही हूँ। और घर का हालत थोड़ा ख़राब इसलिए भी है क्योंकि घर में काम भी लगा हुआ है, मिस्त्री वगैरह आकर के काम वाम भी कर रहे हैं। और फिर एक तरफ शादी की तैयारी, दूसरे तरफ घर का काम, बहुत सारा काम एक साथ फैल चुका है। तो आलू का भुजिया लगभग बन के तैयार ही होने वाला है और एक साइड में मेरा चाय भी बनने वाला है। जब ये सब हो गया था, हम लोग चाय वगैरह पी लिए थे। उसके बाद मैं मटर का निमोना बना रही हूँ गैस पे। तो फिर देखिए उधर मटर वगैरह फ्राई हो गया है। इधर मटर को मिक्सी में पीस ली हूँ इसमें डालने के लिए। टमाटर कट करके डाल दिया है और अब इसमें सारा जो भी मटर को पीस के रखे थे ना, वो इसमें ऐड करके चला लेते हैं और ये एकदम झटपट बन जाता है। और बिहार और यूपी में बहुत फेमस है मटर का निमोना, ऐसा कोई घर नहीं होगा जहाँ नहीं बनेगा। फिर से मेरी दूसरी बार चाय चढ़ा दिया है क्योंकि मिस्त्री लोगों के लिए भी अब चाय बनेगा। सुबह में बस हम लोग अपने फैमिली मेम्बर के लिए चाय बनाए थे। तो इधर मेरा मटर का निमोना बन कर के बिल्कुल तैयार हो गया है, एकदम यमी टेस्टी, बहुत मज़ा आया खाने में। क्योंकि अब जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ तो खा पी के बैठी हुई हूँ। तो देखिए इसके बाद चूल्हे पर खाना बना रही थी सब्जी, चावल और सब्जी चूल्हे पर बनाए थे और बाकी का जो खाना था वो गैस पे बना था। और ऐसा नहीं, मतलब सब लोग मिल करके खाना बना रहे थे, पर मैं सबका क्लिप नहीं ली हूँ अभी, फ़िलहाल अपना ही ली थी। तो इस समय मुझे हंसी आ गया था कुछ बात सुन करके। तो चलिए इधर आलू बैंगन मटर की सब्जी बन रही है चूल्हे पे और धुआं आने की वजह से ना बहुत आंसू भी आ रहा था, लेकिन कोई नहीं, मज़ा भी आता है चूल्हा पे खाना बनाने में। तो देखिए इधर आलू बैंगन की सब्जी लगभग बन करके तैयार होने वाली है। तो फिर उसी को चला रही हूँ ताकि जल ना जाए और आंसू भी कभी-कभी बीच में आ जा रहा था धुआं की वजह से। और घर थोड़ा सा बिखरा फैला है बस उसी के वजह से, क्योंकि काम चल रहा है।
ये त्रिशु, ये किट्टू मशीन चला रहे हो बेटा, चलाओ चलाओ चलाओ।
इधर बाबू मशीन चला रहा है, मशीन लेके बैठ गया है। इसको भी अच्छे तरीके से अब मुझे तैयार करना है। और ये मैं हूँ सीढ़ी पर बैठ करके अब चाय वगैरह पीने के लिए बैठी थी। और देखिए चार कप चाय ये मिस्त्री को देना था। उसके बाद मैं अपनी चाय ले ली हूँ। इसके बाद सीढ़ी पे जाके आराम से बैठ करके चाय वगैरह पी रहे थे। और जब तक चाय वगैरह पिए तब तक हमारी सब्ज़ी भी बन करके बिल्कुल रेडी हो गई थी। तो इसको मैं किचन में लेकर के आ गई हूँ ताकि ये जो कढ़ाई है इसको खाली करके दूसरे बर्तन में सब्ज़ी को डाल के रखें।
उसके बाद टमाटर की चटनी, जो कि टमाटर को ही चूल्हे पे ही पकाया था, उसको बना रहे हैं। इसमें प्याज, हरी मिर्च, सरसों का तेल और नमक, बस इतने ही चीज़ों के साथ ये टमाटर की चटनी बहुत मज़ा आता है खाने में। और गांव आकर के चूल्हे पर जो ये पकता है ना तो उसका जो सौंधा सौंधा स्वाद होता है, बहुत टेस्टी लगता है। तो बस मैं अब इसको ही बना रही हूँ। और अभी बज रहे हैं सुबह के दस और दस बजे तक सब कुछ काम लगभग हम लोगों का घर का कंप्लीट हो चुका था, क्योंकि काम अकेले तो नहीं करना पड़ता, सब लोग मिल के करते हैं। तो अभी तक हमारा लंच, ब्रेकफास्ट सब बन के रेडी हो गया था। इधर चावल बन गया था, इधर रोटी और साथ के साथ सब लोग अपना नाश्ता भी करते जा रहे थे, भैया, पापा सब लोग। और इधर ये मटर का निमोना देखिए, और फिर उसके बाद आलू बैंगन मटर की सब्जी और टमाटर की चटनी। यही है कि बाहर रहते हैं तो इतना जल्दी इतना सब कुछ नहीं बन पाता, आराम आराम से बनता है। पर यहाँ पे कुछ लोग ब्रेकफास्ट, लंच सब लोग साथ में कर लेते हैं तो फिर वही है बन के तैयार हो जाता है। Thanks for watching my video.